हेलो नमस्कार दोस्तों, welcome back my YouTube channel law with RONIT. दोस्तों आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। दोस्तों आज एक नए वीडियो के साथ आ रहे हैं, एक नए अपडेट के साथ आ रहे हैं जो कि CHHATTISGARH JUDICARY से रिलेटेड ये अपडेट है। दोस्तों इसमें हम बात करेंगे LAND REVENUE CODE जो कि 1959 का एक्ट है, इसी का पार्ट टू हम आज आप लोगों के सामने लेके आ रहे हैं। दोस्तों इसका पार्ट फर्स्ट मैंने ऑलरेडी अपने इसी यूट्यूब चैनल पर करवा दिया है। ये जो आज मैं MCQ सेशन ले रहा हूँ ये पार्ट टू होगा किसका, LAND REVENUE CODE जो कि 1959 का है और ये CHHATTISGARH JUDICARY के लिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि दोस्तों आप सभी लोगों को पता है कि 26 तारीख को ही, 26 फरवरी को ही आपका एग्जामिनेशन होने वाला है। उसी को ध्यान में रखते हुए मैं आज आप लोगों के लिए LAND REVENUE CODE 1959 का फिर से सेकंड पार्ट इसका लेकर के आ रहा हूँ। दोस्तों आपके इन्फॉर्मेशन के लिए यहाँ पे और ये भी मैं बता देना चाहता हूँ कि मैंने ऑलरेडी कोर्ट फीस एक्ट 1870 का मैंने करा रखा है, उसका भी MCQ सेशन मैंने इसी अपने यूट्यूब चैनल पर लिया है, आप उसको नहीं देखेंगे तो देख सकते हैं। साथ ही साथ मैंने यहाँ पे नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट का भी MCQ सेशन मैंने करा रखा, आपने उसको भी नहीं देखा है तो आप उसको भी देख सकते हैं। और साथ ही साथ जो rent control एक्ट है 2011 का, इसका भी मैंने MCQ सेशन करा रखा है, आप चाहें तो इसको भी देख लेंगे। दोस्तों ये था एक बेसिक इन्फॉर्मेशन जो आपको मुझे शेयर करना था। दोस्तों इसमें जो फर्स्ट सेशन था उसमें मैंने ऑलरेडी 100 क्वेश्चन करा रखा है, तो अब यहाँ से जो हम स्टार्ट करेंगे वो आपका 99 नंबर क्वेश्चन से स्टार्ट करेंगे जो कि चैप्टर नंबर 6 की बात कर रहा है। अब इस चैप्टर नंबर 6 किस चीज़ के बारे में बात कर रहा है, क्या बात कर रहा है, इसको समझते हैं। भूमि तथा भू राजस्व के बारे में बात कर रहा है, जो हमारा अध्याय 6 बात करता है, मीन्स कि चैप्टर 6 जो बात करता है छत्तीसगढ़ भू राजस्व संहिता का, ये बात कर रहा है हमारा किस चीज़ के बारे में, भूमि तथा भू राजस्व के बारे में कि भूमि किसकी होती है और भू राजस्व किसको दिया जाता है। तो यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन जो है हमारा, राज्य की समस्त भूमि पर स्वामी है। अब जो राज्य का समस्त भूमि जिसके पास होता है उसका स्वामी कौन, किसको माना जाता है, तो उसका स्वामी राज्य के शासन को माना जाता है, मीन्स कि राज्य के सरकार को उस भूमि का स्वामी माना जाता है। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड की। यहाँ पे सेकंड मीन्स की 100 नंबर क्वेश्चन की, संहिता के किस धारा के अंतर्गत कहा गया है कि समस्त भूमियां राज्य सरकार की संपत्तियां हैं, मीन्स कि जितनी भी भूमि है सभी के सभी राज्य सरकार की संपत्ति हैं। तो दोस्तों ये बात बताई गई है हमको सेक्शन नंबर किस में, हमको जो सेक्शन नंबर यहाँ पे 57 है, इसी सेक्शन नंबर 57 के अंतर्गत ये बताई गई है कि जितनी भी संपत्ति होती है, भूस्वामी कौन होता है, ओरिजिनली भूस्वामी वहाँ का स्टेट गवर्नमेंट होता है, उसी राज्य सरकार के अंतर्गत आता है। तो हमको एज यूजुअल ये डाटा लर्न करके रखना है, जो कि सेक्शन नंबर 57 में इसकी बात कही जा रही है। क्वेश्चन नंबर 101 की बात करते हैं। देखिए निम्न कथनों में सत्य कथन इंगित कीजिए। अब ये जो चार कथन दिए हैं, इन चारों कथन में सबसे अप्रोप्रिएट और सबसे सत्य कथन कौन सा है, तो दोस्तों इसका बी वाला जो है करेक्ट आंसर यही है, राजस्व से छूट प्राप्त भूमि के अतिरिक्त सभी भू राजस्व भुगतान हेतु दायी होंगी। मीन्स कि जो राजस्व से छूट प्राप्त होती हैं, जो भी लैंड को जिसपे राजस्व आपको नहीं देना है, किसी प्रकार का टैक्स नहीं देना है, अगर उससे उसको मुक्ति मिल जाता है, उससे उसको एग्जेम्पशन मिल जाता है, तो उस भूमियों की राजस्व भूमि हेतु दायी मानी जाती है। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 102 की। अब इसमें देखिए क्या कह रहा है, भूमि को भू राजस्व से पूर्णतः पूर्णतः छूट दी जा सकती है। कब उसको भू राजस्व से पूर्णतः छूट दी जा सकती है? तो उपर्युक्त सभी कंडीशन में उसको भू राजस्व से छूट दी जा सकती है। राज्य सरकार के विशेष अनुदान के द्वारा भी बात करता है, राज्य सरकार के साथ की गई संविदा के द्वारा और विधि या नियम में उपबंध होने पर अगर ये तीनों कंडीशन इंपोज किया जा रहा है तो उसको क्या किया जा सकता है? भू राजस्व से छूट दिया जा सकता है, मीन्स की एग्जेम्पशन किया जा सकता है, यहाँ पे किसी चीज़ का चार्ज नहीं लिया जाएगा। क्वेश्चन नंबर 103 की बात करते हैं, भू राजस्व हो सकता है, जो भू राजस्व होता है वो क्या होता है? तो इसका करेक्ट आंसर ई होगा। अब भू राजस्व में क्या आता है? प्रीमियम के रूप में आ जाता है, लगान के रूप में आ जाता है, पट्टा के रूप में आ जाता है और भू में जो प्रयुक्त होता है, जो भाटक होता है, जो रेंट होता है, जो किराया होता है, इसके रूप में ये सभी क्या हो जाता है? ये सभी के सभी भू राजस्व के अंतर्गत समाहित हो जा सकते हैं। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, यहाँ पे जो क्वेश्चन नंबर हमारा 104 आ रहा है, इस 104 को हम देखते हैं। यहाँ पर देखिए, धारा सत्तावन उपधारा एक के अधीन किसी अधिकार के संबंध में यदि राज्य शासन एवं व्यक्ति के बीच विवाद पैदा होता है तो उसका निस्तारण कौन करता है? अगर इस प्रकार का कोई कंडीशन लागू हो जाता है, कोई हो जाता है, कोई विवाद उत्पन्न हो जाता है, तो इसका निस्तारण कलेक्टर के द्वारा ही किया जाएगा। कलेक्टर ही वहाँ का मुखिया होता है, कलेक्टर ही वहाँ का अधिकारी होता है और कलेक्टर के द्वारा ही किया जाता है। 105 की बात करते हैं, भूमि में सम्मिलित नहीं है। अब भूमि में किस चीज़ को सम्मिलित नहीं किया गया है? जो छत्तीसगढ़ भू राजस्व संहिता है इसके अंतर्गत भूमि में किसको सम्मिलित नहीं किया गया है? तो एकोमोडेशन को, जहाँ पे स्थान है, जहाँ पे आदमी रहता है, उसको भूमि के अंतर्गत नहीं सम्मिलित किया गया है। यहाँ पे एकोमोडेशन के बारे में बताया जा रहा है। तालाब के नीचे की जमीन को भूमि में सम्मिलित किया गया है, बहता हुआ पानी को भूमि में सम्मिलित किया गया, भूमि, भूमि से जुड़ी हुई वस्तुओं को भूमि में सम्मिलित किया, लेकिन एकोमोडेशन जो स्थान होता है इसको भूमि में सम्मिलित नहीं किया गया। क्वेश्चन नंबर 106 की हम बात करते हैं, भू राजस्व क्या होता है, भू राजस्व किसको दिया जाता है, क्या होता है, इसके बारे में इसका जो करेक्ट आंसर मार्क करेंगे वो बी वाला मार्क करेंगे। समस्त भूमि पर देय होगा, परंतु जो भू राजस्व शासन के आदेश या किसी विधि के अधीन उस दायित्व से मुक्त है पर देय नहीं होगा, इसी से इसको देय नहीं माना जाएगा, इसी को भू राजस्व के नाम से हम लोग जानते हैं और इसी को भू राजस्व कहेंगे। क्वेश्चन नंबर 107 की हम बात करते हैं, भू राजस्व शासन को दिया गया धन है जो किसी, क्वेश्चन नंबर 107 की बात करता है तो देखिए उपरोक्त इसमें सभी करेक्ट आंसर होगा। अब जब ये पूरा कंडीशन आप तीनों पढ़ेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। भू राजस्व शासन को दिया गया धन है, किस प्रकार का धन है, संविदा के तहत दिया जाएगा, प्रीमियम के रूप में दिया जाएगा और निस्तारण लगान के रूप में दिया जाएगा। उपर्युक्त सभी जो होता है इसका करेक्ट आंसर मार्क किया जाएगा। क्वेश्चन नंबर 108 की बात करते हैं, भू राजस्व से मुक्ति मुक्त होने मुक्त होंगे ऐसे लाभप्रद खाते, मीन्स कि ऐसे इस प्रकार का अगर कोई लाभप्रद खाता है तो क्या होगा, उसका करेक्ट आंसर ए यहाँ पे होगा। जिसका खाता 5 एकड़ या इससे कम होगा तो उसको क्या लाभ मिलेगा, भू राजस्व से मुक्ति उसको मिल जाएगा, मीन्स कि भू राजस्व से उसको एग्जेम्पशन मिल जाएगा अगर 5 एकड़ या इससे कम है उसके पास जमीन है तो। यहाँ पे नोट में भी करके दिया है, देखिए नोट, अलाभकर खाते से अभिप्रेत है कोई खाता जिसका कि विस्तार पाँच एकड़ से अधिक ना हो। अगर किसी के पास ऐसा लैंड है जो कि पाँच एकड़ से कम है तो उसको भू राजस्व से छूट मिल जाएगा। क्वेश्चन 109 की बात करते हैं, यदि किसी एक खाते में कई व्यक्ति संयुक्त रूप से सम्मिलित हैं तो भू राजस्व क्या होगा? यहाँ पे जो भू राजस्व हमारा क्या होगा, यहाँ पे करेक्ट आंसर मार्क ए वाला होगा। प्रत्येक व्यक्ति द्वारा अपने हिस्से का अलग से दिया जा सकेगा, मीन्स कि जो भी हिस्सा होगा उसको अलग से दिया जा सकेगा, इसी के बारे में बात कर रहा है। क्वेश्चन वन जीरो टेन की बात कर रहा है, भू राजस्व का निर्धारण भूमि के संबंध में। अब किस भूमि के संबंध में, कैसे भूमि के संबंध में, जो इसका करेक्ट आंसर होगा वो ए वाला इसका करेक्ट आंसर होगा। उसके उद्देश्य को देखकर किया जाता है। जो भू राजस्व का निर्धारण होता है उसके उद्देश्य को देख करके यहाँ पे निर्धारण किया जाता है। क्वेश्चन नंबर वन जीरो एक सौ ग्यारह की बात करते हैं, भू राजस्व के दायित्व से मुक्ति नहीं है। अब भू राजस्व के दायित्व से कौन मुक्ति यहाँ पे नहीं पा सकता है, किसको मुक्ति नहीं दिया जाएगा? तो जो इसका करेक्ट आंसर मार्क किया जाएगा वो डी होगा, जिसे भूस्वामी में लागत से मुक्त रखा गया है उसे भू उसे भू राजस्व के जो दायित्व होता है उसे मुक्त नहीं किया गया है। तो जिसे भू राजस्व में लागत से मुक्त किया गया उसी के बारे में बात कर रहा है। क्वेश्चन नंबर 112 की बात करते हैं, भू राजस्व में परिवर्तन। जो भू राजस्व है इसमें किस प्रकार का परिवर्तन किया जा सकता है? तो इसका करेक्ट आंसर वाला ए होगा, भूमि के उद्देश्य में हुए परिवर्तन के साथ बदलाव किया जा सकता है, उसी से ये रिलेटेड है, उसी के बारे में ये बात कर रहा है। क्वेश्चन नंबर 113 की हम बात करते हैं, राजस्व निरीक्षक, भूमापक एवं पटवारी छत्तीसगढ़ भू राजस्व संहिता के अधीन उसके कर्तव्यों से संबंधित कार्य करने करने के निमित्त किसी भवन या किसी निवास गृह में संलग्न किसी घेरा किसी घेरा लगे हुए प्रांगण में या उद्यान में किया जाता है तो इसको क्या कहा जाता है? तो 113 का जो आपका करेक्ट आंसर होगा वो डी वाला करेक्ट आंसर होगा, उसे अधिभोगी कहा जाएगा। मीन्स कि उससे आप क्या कर रहे हैं, आप अधिभोग कर रहे हैं कि समस्त के बिना प्रवेश नहीं करेगा। मीन्स कि ये जो होगा, मीन्स कि जिसका है, जिसका अधिवास है, जिसका एकोमोडेशन है, उसी के बारे में ये बात किया जा रहा है, अन्यथा कोई नहीं बात कर रहा है। क्वेश्चन नंबर 114 की हम बात करते हैं, खेती की लागत का प्राकलन प्राकलन करने में निम्नलिखित में से किस पर विचार नहीं किया जा सकता है? जो खेती का लागत, जो लागत का प्राकलन किया जाता है इसमें किसका विचार नहीं किया जाता है? तो 114 नंबर का जो आपका करेक्ट आंसर होगा साथियों, यहाँ पे ए वाला करेक्ट आंसर होगा, भूमि का, भूमि का बाजार मूल्य जो होगा उसी से ये विचार नहीं किया जाएगा, जो भूमि का बाजार मूल्य होगा। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 115 वाले में, देखिए यहाँ पे क्या कह रहा है, धारा 59 के तहत मूल मूल भू राजस्व में जो मूल भू राजस्व होगा 115 का, इसमें क्या शामिल है? तो इसमें ए वाला इसका करेक्ट आंसर होगा, परिवर्तन किया जा सकता है, मीन्स कि इसका इस प्रकार से परिवर्तन किया जा सकता है। क्वेश्चन नंबर 116 की बात करते हैं, धारा 59 के तहत भू राजस्व में परिवर्तन परिवर्तन कर सकता है। अब इसके अंतर्गत क्या परिवर्तन कर सकता है? जो आपका 116 नंबर का प्रश्न है, इसमें ए वाला करेक्ट आंसर होगा, उपखंड पदाधिकारी को इसमें भू राजस्व में क्या कहा जा सकता है, इसके तहत परिवर्तन कर सकता है। कौन कर सकता है? उपखंड पदाधिकारी के द्वारा परिवर्तन कराया जा सकता है। 117 नंबर की बात करते हैं, जिस भूमि पर भू राजस्व का निर्धारण नहीं हुआ है उसका भू राजस्व निर्धारण करेगा। अब कौन निर्धारण करेगा? 117 का यहाँ पे बी वाला करेक्ट आंसर होगा, ये कलेक्टर की जी के द्वारा किया जाएगा। और कलेक्टर ही मीन्स कि सर्वो सर्वा जो मालिक होते हैं वो अपने जिला में वो कलेक्टर साहब ही होते हैं। 118 की हम बात करते हैं, विभिन्न भूमियों के लिए भू राजस्व का निर्धारण किया जाएगा। अब किसके द्वारा किया जाएगा? अब 118 का जो आपका करेक्ट आंसर होगा वो ए वाला करेक्ट आंसर होगा, कलेक्टर के द्वारा ही किया जाएगा। कलेक्टर को आप लर्न किए रहेंगे, अगर आप रिस्क भी लेते हैं तो कलेक्टर को यहाँ पे मार्क कर सकते हैं अगर आपके एग्जामिनेशन में अप्रोप्रिएट टाइम पे आंसर आपको नहीं याद आ रहा है तो। यदि कोई व्यक्ति जानबूझकर भू राजस्व का भुगतान विहित तिथि बीतने के एक माह के अंदर न करे तो उपखंड अधिकारी भुगतान न की गई रकम के कितने प्रतिशत तक सस्ती आरोपित कर सकता है, मीन्स कि कितने प्रतिशत तक उस पर दंड आरोपित किया जा सकता है। तो दोस्तों यहाँ पे 10 प्रतिशत तक का उसके ऊपर सस्ती मीन्स की पनिशमेंट दंड इंपोज किया जा सकता है, पेनाल्टी लगाया जा सकता है। क्वेश्चन नंबर 120 की बात करते हैं, भू राजस्व के निर्धारण में परिवर्तन किया जा सकता है। अब इसके अंतर्गत किसका परिवर्तन किया जा सकता है? सी इसका करेक्ट आंसर होगा, नगरीय और नगरेतर क्षेत्र में इसका परिवर्तन किया जा सकता है, उसी की बात ये कर रहा है। क्वेश्चन नंबर 121 की बात करता है, भू राजस्व में परिवर्तन हो सकता है। भू राजस्व में किसको परिवर्तन किया जा सकता है, क्या परिवर्तन किया जाता है? उपरोक्त सभी अवस्थाओं में इसको परिवर्तन किया जा सकता है। ए वाला क्या कह रहा है, यदि अपकृत भूमि को कृषि हेतु प्रयुक्त किया जावे, भी भूमि के प्रयोजन के परि, के परिवर्तन हो जावे। और सी वाले में बात कर रहा है, यदि जलोढ़, यदि जो जलोढ़ की प्रकृति किया गया मीन्स की प्रकृति की किया, प्रकृति से किया जा रहा है, भूमि के क्षेत्र में वृद्धि हो जाए तो इसमें भू राजस्व में परिवर्तन हो सकता है। अगर इस प्रकार का कोई चीज़ हो रहा है तो भूमि में भू राजस्व में परिवर्तन किया जा सकता है। क्वेश्चन नंबर 122 की हम बात करते हैं, निम्न कथनों में सत्य कथन है। जो कथन दिया गया है, ये चारों कथन दिया गया, इसमें कौन से कथन को सत्य माना गया है? तो उपर्युक्त सभी कथनों को सत्य माना गया है। पहले में देखिए, नगरेतर क्षेत्र में स्थित स्थित आबादी भूमि जिसका उपयोग कृषि प्रयोजनों के लिए होता है, राजस्व भुगतान के लिए इसको दायी माना जाएगा। बी वाले में क्या कर रहा है, कोई भी भू राजस्व अन्यत्र रूपेण कृषि के प्रयोजन के लिए प्रयोजन के उपयोग में लाए गए लाभप्रद खाते के, के बारे में देय नहीं होगा। और सी वाले में कह रहा है, आबादी में स्थित भवन स्थल जो कोटेवार के कब्जे में भू राजस्व दिए बिना गृह स्थल धारण करने का अधिकार रखता है, उपर्युक्त सभी जो होगा इसका करेक्ट आंसर मार्क किया जाएगा। 127 का, 122 का, 123 की हम बात करते हैं। यहाँ पे भू राजस्व के अंतर्गत वे धन नहीं आते हैं। भू राजस्व के अंतर्गत कौन से ऐसे धन होते हैं जो नहीं आते हैं? तो दोस्तों उपर्युक्त सभी इसका भी आंसर होगा। प्रीमियम भाटक के रूप में राज्य सरकार को दे हो, बी वाले में कह रहा है प्रमुक्ति भाटक के रूप में राज्य सरकार को दे हो। और सी वाला कह रहा है 50 वर्ष से कम कालावधि के लिए पट्टे पर दी गई भूमि के बारे में पट्टा पट्टा धन के रूप में राज्य सरकार को दे हो। तो 123 का जो करेक्ट आंसर होगा वो डी वाला आंसर होगा आपका, मीन्स की उपर्युक्त सभी। अब पहुंच जाते हैं हम अध्याय सात पे, मीन्स की चैप्टर नंबर सेवन पे, और जो चैप्टर नंबर सेवन हमारा डील करता है भू सर्वेक्षण तथा भू राजस्व निर्धारण से रिलेटेड क्वेश्चन यहाँ पे बन रहा है और उसी के बारे में हम बात करेंगे। क्वेश्चन 124 की बात करता है, भू सर्वेक्षण की परिभाषा दी गई है। जो भू सर्वेक्षण की परिभाषा दी गई है कहाँ पर दी गई है? तो दोस्तों धारा छाछठ के अंतर्गत भू सर्वेक्षण की परिभाषा को दिया गया। एक सौ पच्चीस की बात करते हैं, राजस्व सर्वेक्षण के निम्न संक्रियाएं आती हैं। 125 का जो आपका करेक्ट आंसर होगा ये डी वाला करेक्ट आंसर होगा, उपर्युक्त सभी इसके अंतर्गत आते हैं। खेत का नक्शा तैयार करना, अधिकार अभिलेख तैयार करना और भूमि का सर्वेक्षण संख्याओं में विभाजित करना, और उपर्युक्त सभी मीन्स की इसका करेक्ट आंसर माना गया। 126 की बात करते हैं, भू सर्वेक्षण की अधिसूचना जारी की जाती है। अब ये भू सर्वेक्षण की अधिसूचना किसके द्वारा जारी की जाती है? तो धारा 67 के अंतर्गत भू सर्वेक्षण की सूचना को जारी किया जाता है। क्वेश्चन नंबर 127 की बात करते हैं, प्रतिस्थापित भू सर्वेक्षण की अधिसूचना जारी कौन करता है? तो 127 का जो आपका करेक्ट आंसर होगा ये ए वाला करेक्ट आंसर होगा, जिला सर्वेक्षण अधिकारी के द्वारा ये किया जाता है और इसी के बारे में बात कर रहा है। फिर बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 128 की। 128 में बात कर रहा है भू प्रस्थापित भू सर्वेक्षण कौन प्रारंभ करता है? जो कि प्रस्थापित भू सर्वेक्षण होता है कौन प्रस्थापित करता है? तो 128 का जो करेक्ट आंसर होगा वो बी होगा करेक्ट आंसर, जिला सर्वेक्षण अधिकारी के द्वारा इसको किया जाता है। क्वेश्चन नंबर 129 की बात करते हैं, किन परिस्थितियों में जिला सर्वेक्षण अधिकारी द्वारा भू सर्वेक्षण किया जाता है? अब किसके द्वारा भू सर्वेक्षण किया जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर डी होगा, उपर्युक्त सभी, मीन्स की राज्य शासन के निर्देश पर किया जाता है, गत सर्वेक्षण के 30 वर्ष पुराने होने पर किया जाता है, संदर्भ नक्शा जीर्ण शीर्ण या अनुबंध होने पर इसको किया जाता है। तो इसका जो करेक्ट आंसर मार्क किया जाएगा उपर्युक्त सभी को मार्क किया जाएगा। क्वेश्चन नंबर 130 की हम बात करते हैं, 130 की, जिला सर्वेक्षण अधिकारी ग्राम के निवासियों के निवास के लिए आबादी भूमि अवधारित करता है, किसके द्वारा किया जाता है, किसके किस धारा के अंतर्गत किया जाता है? तो 130 का जो आपका करेक्ट आंसर होगा बी वाला होगा करेगा, और इसमें जो धारा बहत्तर है उसी के अंतर्गत किया जाता है। क्वेश्चन नंबर 131 की हम बात करते हैं, धारा तिहत्तर के अंतर्गत ग्रामों में विभाजित या संयोजित करने की शक्ति किसको प्राप्त है? तो 131 का जो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा वो बी वाला यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा, जिला सर्वेक्षण अधिकारी को ये किया जाता है, यहाँ पे कलेक्टर को नहीं किया जाता है, राज्य सरकार को नहीं किया जाता है, यहाँ पे जिला सर्वेक्षण अधिकारी को किया जाता है। तो यही छोटे छोटे फैक्ट होते हैं जो कि हमारे एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं और खास करके CHHATTISGARH JUDICARY में। 132 का देखिए, संहिता की किस धारा में बंदोबस्त की परिभाषा दी गई है? तो 132 का जो आपका करेक्ट आंसर होगा वो बी वाला करेक्ट आंसर होगा, धारा 75 के अंतर्गत संहिता की धारा में बंदोबस्त की परिभाषा की गई है। 133 की बात करते हैं, भू राजस्व का निर्धारण कौन करता है? जो भूमि का राजस्व होता है इसका निर्धारण किसके द्वारा किया जाता है? तो आप सभी लोगों को पता है कि जिला सर्वेक्षण अधिकारी के द्वारा ही किया जाएगा, क्योंकि ऊपर अभी जिला सर्वेक्षण अधिकारी के बारे में बात की है, ना कलेक्टर करेंगे यहाँ पे ना राज्य सरकार यहाँ पे करेंगे, तो इस बातों का आपको विशेष ध्यान देना। क्वेश्चन नंबर एक सौ चौंतीस की हम बात करते हैं, एक सौ चौंतीस में कह रहा है किस धारा में कहा गया है कि समस्त भूमि निर्धारित निर्धारण के दायित्व अधीन होंगी? तो 134 का जो करेक्ट आंसर होगा वो बी होगा, धारा 80 के अंतर्गत ये बातें बताई गई हैं। 135 नंबर की हम बात करते हैं, किस धारा में भू राजस्व निर्धारण की अवधि दी गई है? तो 135 का जो आपका करेक्ट आंसर होगा वो ए वाला करेक्ट आंसर होगा, धारा पचासी के अंतर्गत इसको बताया गया। क्वेश्चन नंबर एक की हम बात करते हैं, यहाँ पे दे रहा है जिला सर्वेक्षण अधिकारी के द्वारा की गई निर्धारण की अवधि होगी। अब किस प्रकार की निर्धारण की अवधि होगी, तो 136 का जो आपका करेक्ट आंसर होगा दोस्तों वो डी वाला होगा, सामान्यतः 30 वर्ष के लिए होगा। एक यहाँ पे टाइम पीरियड दे दिया गया है 30 वर्ष। दोस्तों आप जब इंडियन एविडेंस एक्ट पढ़ते हैं तो वहाँ पे भी जो रिटर्न डॉक्यूमेंट के बारे में प्रिजम्पशन की बात आती है तो वहाँ पे भी 30 वर्ष के बारे में बताया जाता है, और इलेक्ट्रॉनिक के बारे में पूछा जाता है कि कितना वर्ष पुराना होना चाहिए, तो 5 वर्ष। तो आप यहाँ से कोरिलेट करके इसको लर्न कर सकते हैं कि इंडियन एविडेंस एक्ट में भी 30 वर्ष पुराने की बात की जाती है और यहाँ पे भी 30 वर्ष पुराने की बात की जा रही है। अगर ऑप्शन आता है तो 30 वर्ष ही आप मार्क करेंगे। क्वेश्चन नंबर 137 की बात करते हैं, विशेष परिस्थितियों में भू राजस्व निर्धारण करने की अनुमति दे सकता है, किसके द्वारा अनुमति दिया जाएगा? तो 137 का जो आपका करेक्ट आंसर होगा वो ए वाला होगा, राज्य सरकार के द्वारा दिया जाएगा। 138 की बात करते हैं, भू राजस्व के निर्धारण में परिवर्तन नहीं किया जा सकता है, तो 138 का जो आपका करेक्ट आंसर होगा ये बी वाला यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। निर्धारण के 15 वर्ष के पूर्व यहाँ पे किया जाएगा। यहाँ पे 30 वर्ष के बारे में नहीं बात किया जा रहा है, यहाँ पे जो निर्धारण किया जाएगा उसके 15 निर्धारण नहीं किया जा सकता है। तो देखिए भू राजस्व के निर्धारण में परिवर्तन नहीं किया जा सकता है, कब नहीं किया जा सकता है? निर्धारण के 15 वर्ष के पूर्व नहीं किया जा सकता, उसके बाद आप कर सकते हैं, उसके पहले नहीं कर सकते। निगेटिव क्वेश्चन दिया है। 139 की बात करते हैं, निर्धारण की अवधि समाप्त हो जाने के पश्चात भू राजस्व को पुनर्निरीक्षण करने की अधिकारिता जिसे प्राप्त है, तो ये किसको प्राप्त है? तो 139 का आपका बी करेक्ट आंसर होगा, उपखंड अधिकारी को ये अधिकार प्राप्त है और उसी के द्वारा किया जाएगा। 140 की हम बात करते हैं, भू राजस्व बंद हो जाने के पश्चात किसी सर्वेक्षण संख्या या खाते के क्षेत्रफल या निर्धारण में की गई किसी गलती को कौन ठीक कर सकता है? तो 140 का आपका करेक्ट आंसर दोस्तों होगा वो बी होगा, उपखंड अधिकारी के द्वारा ये किया जाएगा और उसी के बारे में बात कर रहा है। 141 की बात करते हैं, भू सर्वेक्षण समाप्त हो जाने के पश्चात जिला सर्वेक्षण अधिकारी की शक्तियां किसे प्राप्त होंगी? अगर इस प्रकार का कोई चीज हो रहा है तो इसकी शक्तियां किसको प्रकार होंगी, प्राप्त होंगी? तो ये जिला कलेक्टर को ये शक्तियां प्राप्त हो जाएगी और उसी जिला कलेक्टर के बारे में यहाँ पे बात किया जा रहा है। जो जिला कलेक्टर होता है मीन्स कि जो डीएम साहब होते हैं, मीन्स कि जब वो कलेक्टर, जब वो एग्जीक्यूटिव का वर्क करते हैं तो वो हमारे वहाँ पे डीएम साहब हो जाते हैं, और जब रेवेन्यू कलेक्ट करते हैं तो वहाँ पे वो कलेक्टर साहब हो जाते हैं। 142 की बात करते हैं, भू सर्वेक्षण समाप्त हो जाने के पश्चात धारा 69 एवं 70 के अधीन जिला सर्वेक्षण अधिकारी की शक्तियां प्राप्त होती हैं। तो 142 की जो करेक्ट आंसर है वो बी में है, तहसीलदार साहब को प्राप्त होती है। दोस्तों आप अपने लेवल पर देख सकते हैं कि यहाँ पे कलेक्टर की बात आ रही है, भू सर्वेक्षण अधिकारी की बात आती है, जिला कलेक्टर की बात आती है, उसके बाद से तहसील की बात आती है और बहुत रेयर कंडीशन में स्टेट गवर्नमेंट की बात आती है। तो इसी सभी चीज़ों में ये घूम फिर के बात कर रहा है। क्वेश्चन नंबर 143 की बात करते हैं, किस धारा के अंतर्गत राज्य सरकार भू सर्वेक्षण या भू राजस्व निर्धारण के संचालन का विनियमन करने के लिए नियम बना सकता है? तो कौन बना सकता है? 143 का जो आपका करेक्ट आंसर होगा वो ए वाला करेक्ट आंसर होगा, धारा इक्यानवे क के अंतर्गत नियम बना सकता है। अब हम पहुंच गए चैप्टर नंबर 8 पे, नगरीय क्षेत्र में भूमि का निर्धारण तथा पुनर्निर्धारण के बारे में बात कर रहा है। अब देखिए जो नगर क्षेत्र है उसके भूमि के निर्धारण तथा पुनर्निर्धारण के बारे में बात कर रहा है। 144 नंबर का इसका क्वेश्चन है और इस क्वेश्चन में देखिए नगरीय क्षेत्र के निर्धारण की प्रमाणिक प्रमाणिक दर निम्न द्वारा निश्चित की जाएगी। तो 144 का जो आपका करेक्ट आंसर होगा दोस्तों ये डी वाला यहाँ पे करेक्ट आंसर, उपरोक्त में से कोई नहीं होगा। धारा नोट देखिए, धारा 97 निरसित कर दी गई है। जो पहले 97 धारा थी 97 नंबर की, उस 97 नंबर धारा को यहाँ पे हटा दिया गया। क्वेश्चन नंबर 145 को हम देखते हैं, नगरीय क्षेत्रों में भूमि का निर्धारण तथा पुनर्निर्धारण के उपबंध उन भूमियों पर लागू होती है जो 145 का जो आपका करेक्ट आंसर मार्क किया जाएगा वो डी वाला करेक्ट आंसर मार्क किया जाएगा। उपर्युक्त सभी की बात करता है, उपर्युक्त सभी में पहला आ जा रहा है भूस्वामी द्वारा धारित हो, बी वाले में बात करता है नवीनीकरण का अधिकार प्रदान करने वाले पट्टे के अधीन सरकारी पट्टे पट्टेदार द्वारा अधिधारित हो, और सी में बात करता है सेवा भूमि के धारक द्वारा धारित हो चाहे कृषि भिन्न प्रयोजन के लिए हो, उपर्युक्त सभी इसका जो होगा 145 का करेक्ट आंसर मार्क किया जाएगा। क्वेश्चन नंबर 146 की हम बात करते हैं, किस धारा के अंतर्गत निर्धारण का पुनर्निरीक्षण उचित निर्धारण किया जाता है? तो 146 का जो आपका करेक्ट आंसर होगा वो डी वाला आपका, ए वाला आपका करेक्ट आंसर होगा। धारा 100 के अंतर्गत 146 का करेक्ट आंसर ए वाला होगा, धारा 100 के अंतर्गत इसके बारे में बात किया जा रहा है। क्वेश्चन नंबर 147 की बात करते हैं, धारा 100 के अधीन नियत किया गया निर्धारण कितनी अवधि तक प्रवृत्त रहेगा? जो नियत किया गया है निर्धारण वो कितनी अवधि तक प्रयुक्त रहेगा? तो एक का करेक्ट आंसर डी वाला यहाँ पे होगा, 30 वर्ष तक की कालावधि तक वो प्रयुक्त रहेगा। क्वेश्चन नंबर 148 की बात करते हैं, धारा 100 के अधीन नियत किया गया निर्धारण कितनी अवधि तक प्रवृत्त रहेगा? तो क्वेश्चन नंबर 148 की हम जो बात करते हैं ये सी वाला यहाँ का करेक्ट आंसर होगा। ए और बी की बात करता है, मीन्स कि ए वाला भी इसका करेक्ट होगा और बी वाला भी। ए वाला में क्या है, तीस वर्ष कालावधि तक, मैंने से पहले ही आपको बता दिया था कि तीस वर्ष की कालावधि के बारे में बात कर रहा है, और बी वाले में बात करता है ऐसा दीर्घतर काल जो कि उस कालावधि के पश्चात पुनर्वर्ती पुनर्निर्धारण किए जाने के पूर्व बीत जाए। तो मीन्स कि यहाँ पे पंद्रह वर्ष वाली बात कर रहा है कि मीन्स कि पंद्रह वर्ष के बाद ही होना चाहिए और इसमें तीस वर्ष के, तो ये दोनों बातें आप लोगों ने ऊपर अभी कहीं ना कहीं देखा है, तो इससे आप कोरिलेट करके इसको रख सकते हैं। अब अध्याय नौ हमारे पास आ जा रहा है, मीन्स चैप्टर नाइन, और ये भू अभिलेख के बारे में बात कर रहा है। जहाँ जहाँ से जिस जिस चैप्टर से जहाँ जहाँ से जितने क्वेश्चन बन रहे हैं उन सभी क्वेश्चन को मैं लेकर के आया हूँ। वन फोर्टी नाइन की बात करते हैं, निम्नलिखित में से कौन कलेक्टर द्वारा नियुक्त नहीं किया जाता है? अब कलेक्टर के द्वारा किसको नहीं नियुक्त किया जाता है? तो लेखपाल जी को जो होते हैं, ये परीक्षा होता है, प, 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 लेखपाल को कलेक्टर के द्वारा नहीं नियुक्त किया जाता है। 150 की बात करते हैं, भूमि का नक्शा कौन तैयार करता है? तो भूमि का जो नक्शा है वो किसके द्वारा, कलेक्टर के द्वारा तैयार करवाया जाता है। मीन्स कि कलेक्टर खुद बैठ के भूमि का नक्शा नहीं तैयार करते हैं, उनकी टीम होती है, उसी टीम के द्वारा वो कलेक्टर नक्शा तैयार कराते हैं। तो इसी प्रकार से क्वेश्चन आएगा अगर हम लोग इस समय नहीं पढ़ेंगे तो। भू सर्वेक्षण भूमि का नक्शा कौन तैयार करता है? तो एक सौ इक्यावन का जो आपका करेक्ट आंसर होगा दोस्तों वो बी वाला होगा, जिला सर्वेक्षण अधिकारी के द्वारा ये किया जाता है और उन्हीं के अंडर में ये होता है। एक सौ बावन की बात करते हैं, कलेक्टर भूमि का नक्शा किस धारा के अंतर्गत तैयार करता है? तो एक सौ बावन का जो आपका करेक्ट आंसर होगा दोस्तों वो ए वाला करेक्ट आंसर होगा। एक सौ बावन का ए वाला करेक्ट आंसर होगा, एक सौ तिरपन नहीं, एक सौ बावन का ए वाला धारा एक सौ सात में ये बात कही गई है। अब यहाँ पे एक सौ तिरपन की हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर वन फिफ्टी थ्री की, तो इसमें क्या पूछा जा रहा है, सही सुमेलित युग्म है। तो यहाँ पे जो सही सुमेलित युग्म के बारे में बात कर रहा है तो 153 के 153 में कि सही सुमेलित युग्म क्या है। तो यहाँ पे जो आपका जो साथियों करेक्ट आंसर होगा 153 का, ये ई वाला उपर्युक्त सभी जो है सही सुमेलित है। भूमि का नक्शा 107 में, अधिकार अभिलेख 108 में, भू अभिलेख 114 में और किसान किताब मीन्स की जो खाता वही होता है किसानों का वो 114 क के अंतर्गत इसके बारे में बताया गया है। ये है CHHATTISGARH JUDICARY में इस प्रकार से बताया जा रहा है। 154 की हम बात करते हैं। भूमि पर किसी भी प्रकार के अधिकार या हक को वैध रूप से अर्जन करने की सूचना पटवारी को पटवारी को लिखित या मौखिक रूप से देना आवश्यक है। तो एक सौ चौवन का जो आपका करेक्ट आंसर होगा वो ए वाला यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। छः मास के भीतर आपको देना अनिवार्य होगा, ए वाला करेक्ट आंसर होगा। 155 की बात करते हैं, नामांतरण म्यूटेशन का प्रावधान है। अब म्यूटेशन का प्रावधान कहाँ पे है? 155 का जो करेक्ट आंसर है वो ए है, धारा 100 के अंतर्गत म्यूटेशन के प्रावधान के बारे में बताया गया। क्वेश्चन नंबर 156 के बारे में हम देखते हैं, कौन जब कोई छत्तीसगढ़ जब कोई छत्तीसगढ़ भू राजस्व संहिता की धारा 109 के अंतर्गत अपेक्षित सूचना निर्धारित अवधि में देने के देने में अपेक्षा में अपेक्षा करता है तो तहसीलदार सस्ती आरोपित कर सकता है। तो 156 का जो आपका करेक्ट आंसर होगा वो डी वाला करेक्ट आंसर होगा, एक हज़ार रुपये से अधिक नहीं हो सकता है। इस प्रकार का जो भी सूचना होगा वो एक हज़ार रुपये से अधिक नहीं होगा। क्वेश्चन नंबर 157 की बात हम यहाँ पे करते हैं। कोई भी व्यक्ति जो भूमि के किसी जो भूमि के किसी किसी अधिकार का हित विधिपूर्ण अर्जित करता है अपने द्वारा अपने द्वारा ऐसा अधिकार अर्जित किए जाने की रिपोर्ट छत्तीसगढ़ भू राजस्व संहिता की धारा 109 के अंतर्गत करता है। तो एक सौ सत्तावन का जो करेक्ट आंसर होगा वो सी होगा, पटवारी इसका जो होगा करेक्ट आंसर मारा जाएगा। क्वेश्चन नंबर 158 की बात करते हैं। नामांतरण कार्यवाही में दत्तक ग्रहण के बारे में विवादग्रस्त प्रश्न उत्पन्न होने पर राजस्व अधिकारी के लिए उत्तम यही है, उत्तम यही है कि उसका निर्णय करवा ले। तो वो किससे करवाएगा, इसका निर्णय कौन करेगा? तो इसका निर्णय करेगा एक सक्षम सिविल न्यायालय के द्वारा उसका निर्धारण किया जाएगा, अन्यथा किसी के द्वारा नहीं किया जाएगा। 159 की हम बात करते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा गैर सरकारी मामला है? अब इसमें से जो मामला दिए हैं चारों, इसमें से कौन गैर सरकारी मामला है? तो डी वाला इसका करेक्ट गैर मामला है। भूमि के आवंटन का प्रश्न जो होता है ये गैर क्या कहते हैं, गैर न्यायिक मामला होता है। बाकी सभी के सभी हमारा मामला न्यायिक मामला माना जाएगा। फिर 160 की बात करते हैं, नामांतरण कौन करेगा? जो नामांतरण होता है वो कौन कर सकता है? तो तहसीलदार के द्वारा नामांतरण किया जाता है, मीन्स की खारिज दाखिल की बात की जा रही है। एक सौ इकसठ की बात करते हैं, कौन सा नामांतरण प्रक्रिया के संदर्भ में गलत है? अब नामांतरण के प्रक्रिया के संदर्भ में कौन कौन सी बातें यहाँ पे गलत है? तो 161 का जो करेक्ट आंसर होगा ई वाला करेक्ट आंसर होगा, उपरोक्त में से कोई नहीं। यहाँ पे जितनी भी बातें बताई गई हैं 161 के अंतर्गत, इसमें से कोई भी बात, इसमें से उपरोक्त में से कोई नहीं, इसमें से कोई नहीं होगा। जो भी बात बताई गई है इसमें से उपर्युक्त में से कोई नहीं होगा, तो यही इसका करेक्ट आंसर होगा। तो ये सभी के सभी हमको पढ़ने के लिए कोई आवश्यकता है नहीं। क्वेश्चन नंबर 162 की हम बात करते हैं, ऑनलाइन ई नामांतरण का प्रावधान किस धारा के अंतर्गत दिया गया है कि आप ऑनलाइन करा सकते हैं? तो ये सी में दिया है, अधिकार अर्जन की प्रज्ञापन प्राप्त होने पर तहसीलदार विहित समयावधि के भीतर ऑनलाइन ई नामांतरण पोर्टल में नामांतरण करने की प्रक्रिया का प्रारंभ कर सकता है, उसी के बारे में एक में बताया गया। एक के बारे में बताया जा रहा है, अधिकार अभिलेख में अभिलिखित अधिकार के संबंध में विवाद को जिसे राज्य सरकार पक्षकार न हो विनिश्चय करने में विनिश्चय करने की अधिकारिता किसे कहते हैं, मीन्स कि किसे प्राप्त होगी। अगर इस प्रकार की कोई अधिकारिता होगी तो किसको प्राप्त होगी, तो ये सिविल न्यायालय को इस प्रकार की अधिकारिता प्राप्त होगी और उसी सिविल न्यायालय के बारे में यहाँ पे बात कर रहा है एक सौ चौंसठ में। एक सौ पैंसठ की हम बात करते हैं तो एक सौ पैंसठ में कह रहा है कौन सा कथन सही नहीं है। निगेटिव क्वेश्चन पूछ रहा है कि कौन सा ऐसा कथन दिया गया है जिसको सही नहीं मारा गया है, सही नहीं मार्क किया गया। तो यहाँ पे सी जो है इसको सही नहीं मार्क किया गया है, यही इसका गलत कथन है, यही इसका आंसर है। एक सौ छाछठ की हम बात करते हैं, छत्तीसगढ़ भू राजस्व भू राजस्व संहिता की धारा अध्याय नौ के अधीन भू अभिलेखों में की गई समस्त प्रविष्टियों के बारे में यह उपधारणा की जा सकेगी। वे एक सौ छाछठ का जो करेक्ट आंसर होगा वो सी होगा, सही है। जब तक कि तत्प्रतिकूल साबित न कर दिया जाता है तब तक उसको सही माना जाएगा। क्वेश्चन नंबर 167 की बात कर रहे हैं, असत्य सत्य उत्तर दीजिए, यहाँ पे सही उत्तर के बारे में बताना है। 167 का जो करेक्ट आंसर होगा वो सी यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। ए और बी के बारे में, ए में कलेक्टर की बात बात कर रहा है, बी में राजस्व संरक्षण के सम, के समय बंदोबस्त अधिकारी के बारे में बात कर रहा है। क्वेश्चन नंबर 168 के बारे में बात करते हैं, खेत का नक्शा किस धारा के अंतर्गत तैयार किया जाता है। जो खेत का नक्शा होता है वो किस धारा के अंतर्गत तैयार किया जाता है, तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर होगा धारा 107 के अंतर्गत खेत का नक्शा तैयार किया जाता है। कहाँ पे, छत्तीसगढ़ भू राजस्व संहिता के अंतर्गत। 169 की बात करते हैं, अधिकार अभिलेख के संबंध में प्रावधान किस धारा में किया गया, तो 169 का जो यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा वो बी वाला करेक्ट आंसर होगा, सरकारी पट्टेदारों के नाम से यहाँ पे किया जाएगा, उसी के बारे में बात कर रहा है। क्वेश्चन नंबर 171 की बात करते हैं, अधिकार अभिलेख कब तैयार किया जाता है। जो अधिकार का अभिलेख होता है वो कब तैयार किया जाता है, तो 171 का सी वाला इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ए और बी की बात करता है, ए में राजस्व संरक्षण के दौरान की बात करता है और बी में राज्य सरकार द्वारा अधिसूचना द्वारा निर्देश देने पर यह बात किया जा रहा है। एक सौ बहत्तर की हम बात करते हैं, भूमि के अधिकार, भूमि में अधिकार या हित अर्जन की रिपोर्ट पटवारी की किस धारा के अंतर्गत दी जाती है, तो एक सौ बहत्तर का जो आपका करेक्ट आंसर दोस्तों होगा वो सी वाला करेक्ट आंसर होगा, धारा एक सौ नौ के अंतर्गत किया जाता है। क्वेश्चन नंबर वन की हम यहाँ पे बात करते हैं, धारा एक सौ नौ के अंतर्गत पटवारी अधिकार अर्जन की सूचना प्राप्त करने की किस दिन के भीतर तहसीलदार को देगा, मीन्स कि जब उसको सूचना प्राप्त हो जाएगा तो कितने दिन के अंदर वो तहसीलदार को देगा, सरकार द्वारा विहित अवधि के के लिए देगा। मीन्स कि जो सरकार अवधि बताई रहेगी, जो सरकार अवधि दिया रहेगा उसी अवधि के भीतर उसको देना होगा। 174 की बात करते हैं, धारा 109 के अंतर्गत अधिकार अर्जन की रिपोर्ट सूचना अधिकार अर्जित करने वाले व्यक्ति द्वारा किसे दी जा सकती है, तो ये किसको दिया जा सकता है, एक सौ चौहत्तर का जो करेक्ट आंसर होगा दोस्तों वो सी वाला होगा, ए और बी दोनों को यहाँ पर दिया जा सकता है, उसी के बारे में बात कर रहा है। एक सौ पचहत्तर की हम बात करते हैं, भूमि पर अधिकार या हक अर्जित करने की सूचना तहसीलदार को दी जाएगी, किस प्रकार से दी जाएगी, तो एक सौ पचहत्तर का करेक्ट आंसर ए होगा, ये लिखित सूचना यहाँ पर दी जाएगी। एक सौ छिहत्तर की बात करते हैं, भूमि पर अधिकार अर्जन की सूचना तहसीलदार को दी जाएगी, किस प्रकार से सूचना दी जाएगी, तो एक सौ छिहत्तर का जो आपका करेक्ट आंसर होगा दोस्तों ये बी वाला यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा, धारा 109 सब दो एक सौ नौ क्लॉज दो के अंतर्गत भूमि के अधिकार के अर्जन के बारे में सूचना यहाँ पे तहसीलदार के द्वारा देने का कार्य किया जाएगा। क्वेश्चन नंबर 177 की हम बात करते हैं, भूमि पर अधिकारों की अर्जन की लिखित रिपोर्ट तहसीलदार को अर्जन की तारीख से कितनी अवधि के भीतर दिया जाएगा, मीन्स कि किस अवधि के भीतर उसको दिया जाएगा। तो 177 का जो आपका करेक्ट आंसर होगा वो ए वाला होगा, छह मास के भीतर यहाँ पे देने का प्रावधान बताया गया है। क्वेश्चन नंबर 178 की हम बात करते हैं, लिपिकीय लेख संबंधी त्रुटि को ठीक कर या करा सकेगा, कौन कर सकता है या करा सकता है? तो 178 का जो आपका करेक्ट आंसर होगा वो ए वाला होगा, उपखंड अधिकारी के द्वारा ये कराया जा सकता है। ये ना बंदोबस्त अधिकारी के द्वारा होगा, ना कलेक्टर के द्वारा, ना तहसीलदार के द्वारा, ये उपखंड अधिकारी जो होगा यही लेखन संबंधी त्रुटियों को ठीक कराने का कार्य कर सकता है। तो ये क्वेश्चन पे आप ज़्यादा फोकस्ड रहिएगा। क्वेश्चन नंबर 179 के बारे में बात करते हैं, खसरा या क्षेत्र पुस्तक भू अधिकार भू अधिकार में कोई अंतर अंतर होने की दशा में अंतर के संबंध में कौन अधिकारी विनिश्चित करेगा? अगर इस प्रकार का कोई एम्बिग्यूटी पैदा हो जा रहा है तो उसका निर्धारण कौन करेगा? तो उसका निर्धारण दोस्तों 179 के अकॉर्डिंग तहसीलदार साहब के द्वारा किया जाएगा। देखिए धारा 114 क के सब क्लॉज तीन के अंतर्गत यहाँ पे बता भी दिया है। क्वेश्चन नंबर 180 की हम बात करते हैं, यदि तहसीलदार के अधीनस्थ पदाधिकारी द्वारा धारा 114 के अंतर्गत तैयार किए गए भू अभिलेख में गलत या अशुद्ध प्रविष्टि किए जाने पर किए जाने पर आवश्यक परिवर्तन कौन कर सकता है? तो 180 का जो आपका करेक्ट आंसर होगा दोस्तों वो बी होगा, उपखंड अधिकारी के द्वारा इस प्रकार का चेंजेस किया जा सकता है। क्वेश्चन नंबर 181 की बात करते हैं, 181 की बात करते हैं, भू अभिलेख में गलत या अशुद्धि प्रविष्टियों को शुद्ध करने की कार्यवाही उपखंड अधिकारी किसी अभिलेख मंजूर से प्राप्त कर सकता है। तो 181 का जो आपका करेक्ट आंसर होगा दोस्तों वो ए वाला करेक्ट आंसर होगा। और यहाँ पे किसके द्वारा किया जाएगा? कलेक्टर के द्वारा किया जाएगा, कलेक्टर। अब इसके एक्सप्लेनेशन को थोड़ा सा देख लीजिए। भू अभिलेख में गलत या अशुद्ध प्रविष्टि का उपखंड अधिकारी शुद्ध कर सकेगा, परंतु अभिलेख में परंतु अभिलेख ने की अभिलेख की प्रविष्टि पाँच पाँच वर्ष की कालावधि के पूर्व की हो तथा कलेक्टर की लिखित अनुमति लेकर ही उपखंड अधिकारी उसे शुद्ध कर सकता है, अन्यथा नहीं कर सकता। यहाँ पे एक कंडीशन लगाया गया कि पाँच वर्ष पुराना होना चाहिए और उसमें रिटर्न कंसेंट आपको लेना पड़ेगा किसका, कलेक्टर साहब का, तभी आप कर सकते हैं, वरना ये बहुत टेढ़ी खीर हो जाएगी। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 182 की। भू यदि भू अभिलेख यदि भू अभिलेख में गलत प्रविष्टि की गई है और उसका सरकार सरकार या उसके हित में है, हित है तो उपखंड अधिकारी उसे शुद्ध करने करने हेतु किसे पेश या प्रस्तुत कर सकता है? तो एक सौ बयासी का जो आपका करेक्ट आंसर है वो ए वाला करेक्ट आंसर है, कलेक्टर को ये किया जा सकता है और उसी कलेक्टर के बारे में यहाँ पे बात कर रहा है। एक सौ तिरासी की हम बात करते हैं, भू अभिलेख किस धारा के अंतर्गत तैयार किया जाता है? जो भू अभिलेख होता है किस धारा के अंतर्गत तैयार किया जाता है? तो ए वाला इसका करेक्ट आंसर होगा, धारा एक सौ चौदह के अंतर्गत भू अभिलेख को तैयार करने का कार्य किया जाता है। तो एक सौ तिरासी का जो मैंने आपको करेक्ट आंसर बताया वो ए वाला करेक्ट आंसर। एक चौरासी की बात करते हैं, किसान किताब का प्रावधान है। अब किसान का किताब जो होता है उसका प्रावधान कहाँ दिया गया है, तो इसका करेक्ट आंसर होगा जो बी होगा, धारा 114 क के अंतर्गत बात की गई है कि किसान बही के बारे में इसको कहा जाता है। एक सौ पचासी की बात करते हैं, किसान किताब कितने भाग में होता है, जो किसान का जो कि, जो किसान बही होता है वो कितने भाग में होता है, तो एक सौ पचासी का करेक्ट आंसर बी होगा। यहाँ पे दो भागों में वो जो किसान बही होता है उसी के बारे में बता रहा है। एक सौ छियासी के बारे में बता रहा है, किसान किताब के संबंध में सत्य कथन है, तो एक सौ छियासी का जो आपका बताया जा रहा है इसमें उपर्युक्त सभी जो है किसान किताब के लिए सही है। पहला, किसान किताब की प्रति भूस्वामी को दी जाएगी। और बी वाले में बात कर, कर रहा है, इसके प्रथम भाग में खाते पर के अधिकार तथा विलंब विलंगमों का उल्लेख होगा। और सी में बताया जा रहा है भाग दो में खाते के अधिकार, खाते की बाबत भू राजस्व की वसूली एवं खाते में विलंगमों का उल्लेख किया जाएगा। मीन्स कि जो भी चीज़ें होंगी खाते से रिलेटेड उन सभी चीज़ों को यहाँ पे कोरिलेट किया जाएगा और सभी चीज़ों को लिखा जाएगा। एक सौ सत्तासी में देखते हैं, कोई व्यक्ति जिसके अधिकार या हित को अभिलेख या रजिस्टर में दर्ज किया जाना आवश्यक हो, किसी राजस्व अधिकारी या राजस्व निरीक्षक या पटवारी द्वारा लिखित अध्यादेश मीन्स की अध्यादेश मीन्स की रिक्वेजिशन पर अध्या अध्यापेक्षा की जाने की तारीख से किस दिन के भीतर जानकारी या दस्तावेज का निरीक्षण करने के लिए उसको पेश किया जाएगा, तो एक सौ सत्तासी का करेक्ट आंसर ए हो जाएगा। एक मास के भीतर उसको इस प्रकार का कराना अनिवार्य हो जाएगा इस कंडीशन के अकॉर्डिंग। एक सौ अट्ठासी की बात करते हैं, कोई धारा, कोई व्यक्ति धारा एक सौ अट्ठारह के अंतर्गत अपेक्षित अवधि के भीतर सूचना नहीं देता है तो तहसीलदार उसे दंडित कर सकता है। तो एक सौ अट्ठासी का जो आपका करेक्ट आंसर होगा वो ए वाला आपका करेक्ट आंसर होगा। एक हज़ार रुपये की अधिक, एक हज़ार रुपये की अधिक सस्ती से उसको दंडित किया जाएगा। और धा, देखे धारा एक सौ उन्नीस के एक सब क्लॉज एक के बारे में यहाँ पे बात की जा रही है। फिर बात करते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 189 में, 189 में बात कर रहा है यदि रजिस्ट्रीकृत अधिकारी धारा 110 के अंतर्गत अधिकार अर्जन की समस्त रिपोर्ट उसे प्राप्त हेतु 30 दिन के भीतर तहसीलदार को नहीं देता है तो तहसीलदार उस पर अर्थदंड अधिरोपित कर सकता है। किस प्रकार का अर्थदंड अधिरोपित करेगा, तो पाँच हजार रुपये से अधिक तक का उसके ऊपर दंड अधिरोपित कर सकता है। एक सौ नब्बे की बात करते हैं, अधिकार या हक के बारे में कोई व्यक्ति सूचना देने के लिए बाध्य है। अब ये कहाँ पे बाध्य है, कैसे बाध्य है, इसी के बारे में हम जानने का कोशिश करते हैं। एक सौ नब्बे का जो आपका करेक्ट आंसर होगा साथियों यहाँ पे ए वाला होगा, धारा एक सौ अठारह के अंतर्गत बताएगा। एक सौ इक्यानवे की बात करते हैं, भू अभिलेखों के लिए नियम बनाने की शक्ति राज्य सरकार को है। अब ये किस धारा के अंतर्गत बताया गया है, एक सौ इक्यानवे का यहाँ पे बी है आपका, धारा एक सौ इक्कीस के अंतर्गत ये बताने का कार्य किया जा रहा है। अब हमारे पास दोस्तों आ जा रहा है चैप्टर नंबर टेन, और चैप्टर नंबर टेन में हम बात करेंगे सीमाएं तथा सीमा चिन्ह सर्वेक्षण चिन्ह के बारे में, जो कि हमारे एग्जामिनेशन के लिए इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर वन नाइनटी टू की हम बात करते हैं, धारा एक सौ छब्बीस के अंतर्गत सदोष कब्जा रखने वाले व्यक्ति के व्यक्ति को संक्षिप्त बेदखल कौन कर सकता है, तो संक्षेप में इसको बेदखल करने का कार्य एक के द्वारा किया जाएगा, मीन्स कि तहसीलदार साहब के द्वारा यहाँ पे किया जाएगा। यहाँ पे तहसीलदार साहब के बारे में बताया जा रहा है। क्वेश्चन नंबर 193 की बात करते हैं, सदोष कब्जाधारी की तहसीलदार संक्षिप्त बेदखल कर सकता है, तो एक सौ तिरानवे का जो आपका करेक्ट आंसर होगा दोस्तों यहाँ पे बी होगा, धारा एक के अंतर्गत ये किया जाएगा और यही इसका करेक्ट आंसर मार्क किया जाएगा। क्वेश्चन नंबर 194 की बात करते हैं, कलेक्टर दखल रहित भूमि को निम्न प्रयोजनों हेतु पृथक कर सकेगा। तो एक सौ चौरानवे का जो आपका करेक्ट आंसर है वो ई वाला करेक्ट आंसर उपरोक्त सभी। गोठान, गोठान के लिए बी वाला में पशुओं, पशुओं की खाल निकालने के लिए स्थान, और सी कब्रिस्तान या शमशान भूमि के लिए, और डी वाले में बात करता है चारे के लिए आरक्षित भूमि के बारे में यहाँ पे बात कर रहा है कलेक्टर दखल के बारे में। क्वेश्चन 195 की बात करते हैं, आबादी के लिए कलेक्टर क्या कर सकते हैं? जो आबादी भूमि होता है उसके लिए कलेक्टर साहब क्या कर सकते हैं? एक सौ पंचानवे का आपका सी करेक्ट आंसर होगा। ए और बी दोनों की बात करता है। ए में बात करता है जहां आबादी हेतु आरक्षित क्षेत्र कलेक्टर की राय में अपर्याप्त हो वहां वो ग्राम की दखल रहित भूमि आरक्षित कर सकता है, और बी में आबादी के प्रयोजन हेतु यदि दखल रहित भूमि उपलब्ध न हो तो वहां राज्य सरकार कोई भी भूमि अर्जित कर सकता है। तो ए और बी दोनों इसका करेक्ट आंसर मार्क किया गया। क्वेश्चन नंबर 196 की हम बात करते हैं, ग्राम सर्वेक्षण संख्याओं तथा भूमि तथा भूखंड संख्याओं की सीमाओं के बारे में समस्त विवाद जहां की ऐसी, ऐसी सीमाएं छत्तीसगढ़ भू राजस्व संहिता की धारा 124 के उपबंध के अधीन नियत कर दी गई हो विनिश्चित किया जाएगा। तो एक सौ छियानवे का जो आपका करेक्ट आंसर होगा 196 का यहाँ पे डी होगा, तहसीलदार के द्वारा यहाँ पे किया जाएगा। क्वेश्चन नंबर 197 की बात करते हैं, छत्तीसगढ़ भू राजस्व संहिता की धारा 124 के अधीन सीमाएं नियत कर दी जाएं, नियत की कर दी जाने के बाद किसी भूमि का, किसी भूमि का सदोष कब्जा रखने वाले व्यक्ति को जहां संक्षिप्त बेदखल कर दिया गया हो वहां उस भूमि पर अपना हक स्थापित करने के लिए ऐसी बेदखली की तारीख से, अब कौन सी तारीख होगा, तो जो 197 का आपका करेक्ट आंसर होगा दोस्तों ये आपका बी वाला यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। एक वर्ष के बारे में बात कर रहा है, एक वर्ष के भीतर की जा सकती है। 198 की बात करते हैं, किसी भूमिहीन व्यक्ति को ग्रामीण आवास योजना के अधीन गृह स्थान का आवंटन इस शर्त के अधीन किया जाए कि आवंटित की आवंटित आवंटन की तारीख से एक सौ अंठानवे का जो आपका करेक्ट आंसर होगा सी, पाँच वर्ष की कालावधि के भीतर ऐसी भूमि पर गृह का निर्माण करेगा, उसी के बारे में यहाँ पे बात कर रहा है। एक सौ निन्यानवे की हम बात करते हैं, यहाँ पे एक सौ निन्यानवे कर रहा है, धारा 127 के अंतर्गत सीमांकन, सीमांकन एवं सीमा चिन्हों का अनुरक्षण, मरम्मत या नवीनीकरण हेतु उत्तरदायी होगा। तो एक सौ निन्यानवे का जो आपका करेक्ट आंसर होगा दोस्तों ये वाला, ये वाला करेक्ट आंसर होगा। सीमा चिन्ह से लगे भूमि की, भूमि का धारक के बारे में यहाँ पे बात कर रहा है एक सौ निन्यानवे। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 200 की। क्वेश्चन नंबर 200 में बात कर रहा है सीमा चिन्ह का मरम्मत या सीमा पंक्तियों का अनुरक्षण धारक, धारक द्वारा धारक द्वारा न कराए जाने पर यह कार्य निष्पादन करता है। तो 200 का जो आपका करेक्ट आंसर होगा यहाँ पे ए वाला करेक्ट आंसर होगा, तहसीलदार के द्वारा किया जाएगा। 201 की हम बात करते हैं, तहसीलदार या अन्य राजस्व अधिकारी सीमा चिन्ह या सर्वेक्षण चिन्ह के समस्त के मरम्मत में कराए जाने पर धारक धारकों पर सस्ती अधिरोपित कर सकता है। तो 201 का जो आपका करेक्ट आंसर होगा ये बी वाला करेक्ट आंसर होगा, धारा मीन्स की सौ रुपये तक का ये हो सकेगा, उसी के बारे में बता रहा है। 202 नंबर क्वेश्चन को हम देखते हैं यहाँ पे सीमांत के बारे में, सीमांत के बारे में या सीमांत चिन्हों को मरम्मत करने करके समुचित अवस्था में बनाए रखने के बारे में कोई विवाद उठाने की दशा में मामला विनिश्चय किया जाएगा। तो 202 का जो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा वो सी वाला करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये कलेक्टर के साहब के द्वारा किया जाएगा। क्वेश्चन नंबर 203 की बात करते हैं, जो व्यक्ति सीमा चिन्ह या सर्वेक्षण चिन्ह को जानबूझकर नष्ट करता है या हटाता है वह प्रत्येक चिन्ह के लिए कितनी सस्ती देने का आदेश दे सकता है, कितना पनिशमेंट इंपोज करने का आदेश दे सकता है। तो 203 में जो है वो ए वाला करेक्ट आंसर होगा पाँच हज़ार रुपये। जैसे कि किसी किसी जमीन पे आप देखते होंगे पत्थर गाड़ दिया जाता है, वहाँ पे नापी जोखी करा करके, और वहाँ पे उस पत्थर को कोई हटाने का कार्य कर रहा है तो उसके लिए पाँच हज़ार रुपये जुर्माना दिया जाने की बात कर रहा है। क्वेश्चन नंबर दो सौ चार की हम बात करते हैं। सीमा चिन्ह को क्षति पहुंचाने जाने पर दोषी व्यक्ति को सस्ती देने का आदेश दे सकेगा। अब कौन दे सकेगा? जो 204 नंबर का आपका करेक्ट आंसर होगा सी होगा। ये ए और बी दोनों होगा, तहसीलदार साहब और अन्य राजस्व अधिकारी जो सशक्त हों वो यहाँ पे इंपोज कर सकते हैं पेनाल्टी। 205 नंबर की बात करते हैं। सीमा चिन्ह को जानबूझकर नष्ट करने या हटाने वाले व्यक्ति पर सस्ती देने का आदेश तहसीलदार या अन्य सशक्त राजस्व अधिकारी देता है। तो 205 का जो आपका करेक्ट आंसर होगा वो ए वाला आपका करेक्ट आंसर होगा। धारा 130 के अंतर्गत ये बातें बताई जा रही है। 206 नंबर क्वेश्चन को देखते हैं। जो व्यक्ति सार्वजनिक सड़क या अतिक्रमण करेगा, सार्वजनिक सड़क पर अतिक्रमण करेगा या उसके उपयोग में कोई बाधा पहुंचाएगा या उन पर तहसीलदार सस्ती अधिरोपित कर सकता है। अगर इस प्रकार का सड़क पे ही लोग घर बनाना स्टार्ट कर देते तो उस पर दस हज़ार रुपये तक का तहसीलदार साहब के द्वारा जुर्माना लगाया जा सकता है। 207 की हम बात करते हैं। यहाँ पे धारा 131 के अंतर्गत मार्गाधिकार तथा अन्य प्राइवेट सुखाधिकार सुखाचार संबंधी विवादों का विनिश्चय कौन करेगा? तो 207 का जो आपका दोस्तों करेक्ट करेक्ट आंसर होगा तो ये 207 वाले का आपका ए वाला यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा, ये तहसीलदार साहब के द्वारा किया जाएगा। 208 को देखते हैं। धारा 131 के अधीन पारित बाधा हटाने के हटाने के तहसीलदार के आदेश को जो व्यक्ति अवज्ञा करेगा वह धारा 132 के अंतर्गत सस्ती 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 हेतु दायी होगा। तो 208 का जो आपका करेक्ट आंसर साथी होगा वो सी वाला होगा, दस हजार रुपये तक के पनिशमेंट के लिए वो यहाँ पे लाइबल होगा। दो सौ नौ की हम बात करते हैं। सार्वजनिक सड़क पर बाधा पहुंचाना या कोई अतिक्रमण की पुनरावृत्ति रोकने हेतु अगर व्यक्ति स्थानीय बंध पत्र निष्पादन करने के आदेश में तहसीलदार कर सकेगा तो 209 का आपका करेक्ट आंसर होगा ए, पाँच हजार रुपये से अधिक राशि का यहाँ पे किया जा सकता है। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, जो नेक्स्ट क्वेश्चन 210 नंबर का आपका क्वेश्चन है। यहाँ पे सड़क या रास्ते के लिए भूमि का अर्जन कर सकता है। अब कौन कर सकता है? जो 210 नंबर का आपका करेक्ट आंसर है साथियों वो ए वाला करेक्ट आंसर है और कलेक्टर साहब के द्वारा यहाँ पे किया जा सकता है। 211 की हम बात करते हैं। 211 वाले में बात करता है धारा 135 के अंतर्गत सड़क हेतु अर्जित भूमि से प्रभावित व्यक्ति कलेक्टर को अपने हित के संबंध में कलेक्टर को आवेदन आवेदन कर सकेगा। किस प्रकार का आवेदन कर सकेगा? 211 का जो करेक्ट आंसर होगा वो ए होगा, निहित होने के दिनांक से एक वर्ष के भीतर वो कर सकता है। 212 की हम बात करते हैं। धारा 135 के तहत ग्रामवासियों के सड़क बनाने हेतु अर्जित भूमि के संबंध में भूधारिता को देय योग्य प्रतिकर होगा, भूमि पर निर्धारण राजस्व का। 212 का जो आपका करेक्ट आंसर होगा डी होगा, उपरोक्त में से कोई नहीं। यहाँ पे जो तीनों बातें लिखी गई हैं इसमें से कोई नहीं होगा। दो सौ तेरह की हम बात करते हैं। यहाँ पे संहिता की धारा 135 के अंतर्गत सड़क की व्यवस्था करने के लिए अधिग्रहित भूमि के संबंध में देय प्रतिकर की राशि का भुगतान करने के लिए कौन दायी होगा? तो 213 का जो आपका करेक्ट आंसर होगा वो सी वाला होगा, ग्राम के निवास के द्वारा, मीन्स की ग्राम के निवासियों के द्वारा यहाँ पे किया जाएगा। अब चैप्टर नंबर इलेवन से हम क्वेश्चन ले लेते हैं जिसमें भू राजस्व की उगाही के बारे में बात करता है कि भू राजस्व जो होता है कहाँ से आता है। दो सौ चौदह नंबर क्वेश्चन की बात करता है, भूमि पर भू राजस्व है ये किस प्रकार का है? तो ये प्रथम भार होता है, जो भूमि पर भू राजस्व होता है ये किस प्रकार का भार होता है? तो ये फर्स्ट भार होता है, मीन्स कि फर्स्ट उसके ऊपर लाइबिलिटी होती है। क्वेश्चन नंबर 215 की बात करते हैं, किसी भूमि पर, किसी भूमि पर निर्धारण किया गया भू राजस्व उस भूमि पर तथा उसके लगान एवं लाभों पर प्रथम में प्रथम भाग होगा, किस धारा में ये कहा गया? तो 215 का जो आपका करेक्ट आंसर होगा ये बी वाला यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा, धारा 137 के अंतर्गत ये बातें बताई गई हैं। क्वेश्चन नंबर 216 की हम बात करते हैं, भू राजस्व के लिए कौन प्राथमिक रूप से उत्तरदायी होगा? तो इसके लिए कौन प्राथमिक रूप से उत्तरदायी होगा? तो उपर्युक्त सभी की बात करता है, भूस्वामी के खाते में भूस्वामी, बी वाले में बात करता है शासन द्वारा देय पट्टे की भूमि पर पट्टाधारी, और सी में कह रहा है एक से अधिक भूस्वामी या पट्टेदार, पट्टेदार होने पर समस्त भूमियों के भूस्वामी को पट्टेदारों के बारे में यहाँ पे बात कर रहा है। 217 की हम बात करते हैं, प्राथमिक रूप से उत्तरदायी व्यक्ति द्वारा चूक करने की दशा में भू राजस्व वसूल किया जा सकेगा। तो 217 का आपका जो करेक्ट आंसर होगा वो सी वाला करेक्ट आंसर होगा। भूमि पर अधिकृत व अनधिकृत दोनों प्रकार से कब्जेधारियों से भूमि पर कब्जा रखने वाले किसी भी व्यक्ति से ये किया जा सकता है। 218 की हम बात करते हैं यहाँ पे किस दिनांक से भू राजस्व देय हो जाता है? तो 218 का जो आपका करेक्ट आंसर होगा वो ए वाला करेक्ट आंसर होगा। किसी राजस्व वर्ष में, किसी राजस्व वर्ष के लिए उस वर्ष के लिए प्रथम दिन से उसको मान लिया जाता है। 219 की बात करते हैं, भू राजस्व का भुगतान होगा कहाँ पे होगा? दो सौ उन्नीस का जो आपका करेक्ट आंसर होगा वो डी होगा। राज्य शासन जितना किस्त, किस्त में निर्धारण करे उतना ही पे इसका किया जाएगा। 220 की हम बात करते हैं, भू राजस्व के भुगतान के बाद उस भुगतान की रसीद प्राप्त करने का अधिकार किसके पास है? 220 का जो करेक्ट आंसर है वो ए है, वैधानिक अधिकार इसको कहा जाता है। 221 की बात करता है, रसीद देने की चूक करने पर तहसीलदार कितने कितने धन का अर्थदंड दे सकता है? तो 221 का जो आपका करेक्ट आंसर होगा वो डी वाला होगा करेक्ट आंसर। दिए गए धन के दुगने से अधिक राशि या 2000 से अधिक रुपए की राशि का यहाँ पे किया जा सकता है। फिर नेक्स्ट यहाँ पे हम क्वेश्चन की बात करते हैं, 222 नंबर क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। यहाँ पे दे रहा है बकाया अरियर्स होता है भू राजस्व का अरियर्स जो होता है, जो बकाया होता है 222 में कह रहा है, तो ये इसका करेक्ट आंसर ए होगा, निर्धारण तिथि या उसके पूर्व भुगतान न करने पर ही होगा। 223 नंबर की हम बात करते हैं, लगान या राजस्व का बकाया वसूल किया जा सकता है, किसके द्वारा किया जा सकता है? तो 223 का जो आपका करेक्ट आंसर होगा सी होगा, जंगम संपत्ति की कुर्की और विक्रय के द्वारा यहाँ पे किया जा सकता है, लगान का भुगतान किया जा सकता है। 224 की हम बात करते हैं, प्रत्येक भूमिगत निर्धारित लगान या राजस्व प्रथम भार होगा, तो 224 का जो आपका करेक्ट आंसर साथी होगा ये डी वाला यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा, उसके लगान लाभ या उपज पर होगा। 225 की हम बात करते हैं, भू राजस्व का भुगतान विहित तारीख से कितने दिन के भीतर किया जाना चाहिए? तो 225 का जो आपका करेक्ट आंसर होगा वो ए वाला होगा, एक माह के अंतर्गत यहाँ पे किया जाना चाहिए। 226 की हम बात करते हैं, भू राजस्व का निश्चित तिथि तक या उसके एक माह के भीतर भीतर तक यदि बकाया या भुगतान नहीं होगा तो उपखंड पदाधिकारी दंड अधिरोपित कर सकेगा। तो 226 का जो आपका करेक्ट आंसर है वो ए वाला करेक्ट आंसर है, भुगतान न की गई रकम से अधिक अधिक सस्ती के बारे में बता रहा है, मीन्स कि उससे अधिक जो पनिशमेंट होगा, जो पेनाल्टी होगा उसके बारे में बता रहा है। 227 के बारे में बात करते हैं, बकाया की वसूली के लिए जो बकाया होगा उसकी वसूली के लिए मांग की सूचना की तामील कौन करा सकता है? तो जो दो नंबर का आपका करेक्ट आंसर है दोस्तों, ये ए वाला करेक्ट आंसर है, तहसीलदार के द्वारा यहाँ पे कराया जा सकता है। दोस्तों इस सेशन में दो सौ सत्ताईस नंबर क्वेश्चन तक हमने लिया है। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ जो मैं बता रहा हूँ वो चीज़ें आपको समझ में आ रही होंगी। दोस्तों एक इन्फॉर्मेशन और मैं आपको देना चाहता हूँ, अगर आपको लगता है कि हमारे चैनल से रेलिवेंट मटेरियल आपको मिला है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और वीडियो को लाइक करना तो बिल्कुल ही ना भूलिए। दोस्तों आप लोगों को पता है कि बिहार जुडिशरी का फॉर्म आ गया है और सत्ताईस तारीख से फॉर्म को फिल किया जाएगा और साथ ही साथ उसका एग्जामिनेशन का भी डेट आ गया है। आप उसको मद्देनजर रखते हुए आप प्रिपरेशन को अपने कर सकते हैं। दोस्तों बिहार जुडिशरी का ये जैसे CHHATTISGARH JUDICARY का पेपर एंड हो जाता है छब्बीस तारीख के बाद, मैं अट्ठाईस तारीख से बिहार जुडिशरी का भी प्रिपरेशन आपको इसी चैनल पे कराने वाला हूं। आप लोग उसमें जुड़ जाइएगा और बिहार जुडिशरी को आप लोग अच्छे से कर सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही था। बाकी जितना प्रीवियस ईयर पेपर हो सकता है उन सभी प्रीवियस ईयर पेपर को मैंने, जो भी CHHATTISGARH JUDICARY से रिलेटेड है उन सभी प्रीवियस ईयर पेपर को मैंने कराया। दो हज़ार बारह, चौदह, सोलह, सत्रह, उन्नीस, बीस जो भी पेपर हुए हैं उन सभी पेपर को भी मैंने यहाँ पे कराया है। तो आपने अगर उसको वॉच नहीं किया तो आप वॉच कर लीजिएगा, आपके एग्जामिनेशन के लिए वो रेलिवेंट साबित होगा। दोस्तों thank you.